Hello everyone, welcome to MsEducationTV। इस वीडियो में आपको class 10th English grammar के इंपॉर्टेंट क्वेश्चन देखने को मिलेंगे। यदि आपको और भी सब्जेक्ट के इंपॉर्टेंट क्वेश्चन की वीडियो देखनी है तो मेरे Youtube चैनल के ऊपर जाके देख सकते हैं। और यदि आपको पीडीएफ डाउनलोड करनी है तो डायरेक्ट गूगल के ऊपर टाइप कर सकते हैं W W W dot M S education T V dot com. सबसे फर्स्ट क्वेश्चन देखिए, choose the correct form of verbs from the given choices. यानी कि यहाँ पे आपको जो पहला क्वेश्चन इसके अंदर आपको जो है वर्ब फिल करनी है, यानी कि वर्ब के जो है यहाँ पे आपको जो है सेंटेंस देखने को मिलेंगे। तो इसमें देखिए वर्ब फिल करने वाले में सबसे पहला सेंटेंस है सी डैश और ब्रैकेट में यहाँ पे जो है वर्ब दे रखी है go to temple every day. तो यहाँ पे आपको बताना है गो की जो है कौन सी फॉर्म आएगी। तो यहाँ पे देखिए एवरी डे वर्ड लिखा हुआ है, यानी कि डेली काम हो रहा है। तो इसका मतलब जो डेली काम होते हैं वो प्रेजेंट इंडेफिनेट में दिखाते हैं, शो करते हैं उनको। तो यहाँ पे जो है वर्ब की जो फॉर्म दे रखी है उसकी में जो है एस या ई एस लगता है, और वो एस या ई एस तब लगेगा जब वो सिंगुलर है। तो, तो यहाँ पे जो सी है ये आपका सिंगुलर है, तो जो वर्ब की फॉर्म जो दे रखी है अपने पास गो, तो इसके साथ क्या लगेगा यहाँ पे गोज। तो यहाँ पे जो है बी ऑप्शन क्या होगा अपना राइट, गो नहीं आएगा, यहाँ पे आ जाएगा गोज, क्योंकि सिंगुलर में जो है वर्ब की फॉर्म के साथ एस या ई एस लगता है, तो बी ऑप्शन क्या होगा अपना राइट। सेकंड क्वेश्चन देखिए, it dash hail outside for half an hour. ठीक है, हेल का मतलब क्या होता है यहाँ पे ओले, यानी कि बाहर जो है लगभग डेढ़ घंटे से जो है ओले गिर रहे हैं। तो यहाँ पे देखिए फोर के साथ जो है टाइम दे रखा है, यानी कि जो काम है लगातार चल रहा है, तो वो प्रेजेंट परफेक्ट कॉन्टिन्यूस में होता है। ठीक है, तो उसमें जो है हैज या हैव बीन प्लस में वर्ब की फर्स्ट फॉर्म के साथ आई एन जी लगता है। तो इट क्या है, एक सिंगुलर है, तो इट है सिंगुलर है, तो वहाँ पे इट के साथ लगेगा हैज और हैज बीन हेलिंग। तो यहाँ पे जो डी ऑप्शन है ये अपना क्या हो जाएगा right. Question 3, there she dash hide. तो यहाँ पे जो वर्ब की फॉर्म आएगी क्या आएगी हाइड्स, यानी कि जो है ये प्रेजेंट टेंस में है, तो यहाँ पे जो है हाइड के साथ क्या लगेगा S, C option right. Next देखिए यहाँ पे फोर्थ है, if he had driven fast he dash catch the thieves. यदि वह जो है गाड़ी को तेज चलाएगा तो वह चोर को पकड़ लेगा। तो जो चांसेस क्या है बढ़ गए हैं अगर वो गाड़ी को तेज चलाएगा तो। तो यहाँ पे क्या आ जाएगा वुड हैव कैच। ठीक है, तो यहाँ पे जो बी ऑप्शन क्या हो जाएगा अपना राइट। नेक्स्ट देखिए यहाँ पे ये जो पास्ट टेंस की बात हो रही है, तो पास्ट टेंस में जो है ये दोनों गलत हो जाएंगे अगर वो तेज जो है यहाँ पे, ठीक है, तो यहाँ पे क्या आ जाएगा कुड हैव कैच। नेक्स्ट देखिए यहाँ पे Diwali dash celebrate every year with great zeal. तो वैसे तो देखा जाए तो दिवाली जो है हर साल मनाई जाती है, तो सेलिब्रेट के साथ या जो आपका एस या ई एस आना चाहिए, लेकिन ये जो है यहाँ पे जो है पैसिव वॉइस में बात की जा रही है, तो पैसिव वॉइस में बात की जा रही है क्योंकि लास्ट में लिखा हुआ है विद ग्रेट जील। तो यहाँ पे जो है इज के साथ क्या लगेगा वर्ब की सेकंड फॉर्म इज सेलिब्रेटेड, तो ये पैसिव वॉइस में है, इसका बी ऑप्शन राइट है।
नेक्स्ट है by the time she was 16 she dash a great singer, ठीक है, by the time she was 16 यानी कि 16 साल की उम्र में वह जो है क्या हो गई, एक ग्रेट जो है सिंगर बनी। तो यहाँ पे क्या आ जाएगा, हैड बिकम, यहाँ पे जो सी ऑप्शन क्या हो जाएगा अपना राइट, हैड बिकम। नेक्स्ट देखिए, my servant dash the door if you had given him a brush. जो मेरा सर्वेंट जो है, मेरा नौकर जो है, इस दरवाजे को जो पेंट कर देगा यदि तुम उसे ब्रश दोगे तो। तो यहाँ पे क्या आ जाएगा, वुड हैव पेंटेड, यानी कि जो सी ऑप्शन क्या हो जाएगा राइट, क्योंकि वह पेंट कर देगा तो पॉसिबिलिटी जो है यहाँ पे क्या लग गया, वुड। नेक्स्ट है they dash leave the park when we reached there. तो देखिए पास्ट टेंस की बात हो रही है, यहाँ पे वर्ब की सेकंड फॉर्म है। तो जब भी एक काम पहले होता है तो वो पास्ट परफेक्ट में दिखाते हैं और जो काम बाद में होता है उसको पास्ट इंडेफिनिट में। तो ये देखिए वेहन वी रीच, जब हम पहुँचे उससे पहले वो जो है पार्क को छोड़ के जा चुके थे, तो पार्क छोड़ने वाला जो काम है वो पहले हुआ है, तो पहले हुआ है तो ये पास्ट परफेक्ट टेंस आ जाएगा। तो यहाँ पे पास्ट परफेक्ट टेंस में यहाँ पे क्या लग जाएगा, हैड लेफ्ट, वर्ब जो लीव की थर्ड फॉर्म है लेफ्ट, क्यों पार्क जो छोड़ना है वो पहले हुआ है और वो जो पहुँचे हैं वो बाद में पहुँचे हैं। नेक्स्ट है नाइन, नाइन का देखिए यहाँ पे dash you not take your breakfast yet, तो यहाँ पे क्या आ जाएगा, हैव नॉट टेकन, यानी कि जो बी ऑप्शन क्या होगा राइट, हैव नॉट टेकन। अगर आपको कंप्लीट सेंटेंस देखना है तो यहाँ पे आप देख सकते हैं have you not taken your breakfast yet, ये जो है कंप्लीट सेंटेंस बनेगा यहाँ पे। 10 का देखिए we dash wait for school bus at this moment, यानी कि हम इस समय जो है बस का इंतजार कर रहे हैं। तो जो काम चल रहा है तो वो प्रेजेंट कंटिन्यूस में होता है, तो वी जो है यहाँ पे क्या लगेगा, प्लूरल है तो वी के साथ आर लगता है और वर्ब की फर्स्ट की फॉर्म के साथ लगेगा आई एन जी, तो वी आर वेटिंग, यानी कि अभी जो है हम वेट कर रहे हैं बस का। अब देखिए यहाँ पे सेकंड क्वेश्चन स्टार्ट हो गया है। सेकंड क्वेश्चन में क्या करना है, choose the correct article from the given choices, आपको जो है आर्टिकल फिल करना है। तो इसमें आर्टिकल में देखिए यहाँ पे अपने पास आर्टिकल फिल करना हमें, आर्टिकल में पहला सेंटेंस है ही इज डैश आर्टिस्ट। तो जब भी जो वाउल आते हैं, अगर वाउल की साउंड आए ए ई आई ओ यू, तो वहाँ पे जो आपका आर्टिकल लगेगा वो लगेगा एन, और इसके अलावा जो कॉन्सोनेंट बच गए, ठीक है, कॉन्सोनेंट, ठीक है, कॉन्सोनेंट जो बच गए वो उनके साथ लगेगा आपका ए, ठीक है। तो यहाँ पे ही इज डैश आर्टिस्ट, तो ए आई आ की जो आवाज़ आ रही है, तो यहाँ पे जो आर्टिकल लगेगा आपका क्या लगेगा, N. Dash water is necessary to survive, तो वाटर के साथ कोई भी आर्टिकल नहीं लगता, ठीक है। तो यहाँ पे क्या लगेगा आपका ए ऑप्शन, यानी कि नो आर्टिकल, आप इसको क्रॉस से डिनोट कर सकते हैं।
Third, he is an European, तो यहाँ पे अगर आप देखेंगे तो ई दिखेगा आपको, ई देखेंगे तो आप ए एन लगाएंगे, लेकिन यहाँ पे देखिए आपको ए ई आई ओ यू देखना नहीं, उनकी साउंड देखनी है। तो अगर आप इनकी साउंड देखेंगे तो ये जो है कॉन्सोनेंट की जो है साउंड आ रही है, तो यहाँ पे आपका क्या लगेगा, ए, ठीक है। तो यहाँ पे जो है बी ऑप्शन राइट है। Next, dash gift given by you is dear to me, यानी कि ये जो गिफ्ट है, यानी कि गिफ्ट गिवन बाय यू, यानी कि तुम्हें जो है गिफ्ट जो दिया गया है ये मेरे लिए जो है बहुत इंपॉर्टेंट है, ज़रूरी है, या फिर मेरा प्रिय के लिए है गिफ्ट। तो जब कोई स्पेशल गिफ्ट की बात की जाती है ना कि ये गिफ्ट है, तो वहाँ पे क्या लगेगा आपका, दा, दा आर्टिकल लगेगा, क्योंकि ये दिखा रहा है कि ये वाला गिफ्ट, वैसे तो नॉर्मल जो गिफ्ट होता है वो कोई भी हो सकता है, लेकिन ये वाला जो गिफ्ट है ये मेरे प्रिय के लिए है, तो यहाँ पे जो है दा लगेगा। He bought dash Alsatian dog, तो यहाँ पे क्या लगेगा, एन, क्योंकि जो साउंड आ रही है आपकी वाउल की आ रही है, तो यहाँ पे क्या लगेगा, एन, यानी कि he bought an Alsatian dog, उसने जो एक अल्सेशियन डॉग जो है कुत्ता खरीदा। सिक्स देखिए यहाँ पे dash Bible give me a lot of peace and wisdom, यानी कि बाइबल जो है मुझे शांति और जो है आज़ादी या फिर फ्री जो माइंड है वो मुझे देती है, यानी मुझे अच्छी लगती है। तो बाइबल क्या है, एक होली बुक है, पवित्र बुक है, तो पवित्र बुक होगा तो यहाँ पे क्या लगेगा आपका, दा। अगर बाइबल की जगह यहाँ पे अगर गीता, जो गीता है आपकी भगवत गीता, अगर वो भी आ जाती तो उसके साथ भी क्या लगता है यहाँ पे, दा। नेक्स्ट है seventh, keep to dash right, तो जो डायरेक्शन दे रखी है तो डायरेक्शन के साथ क्या लगेगा यहाँ पे, दा। कीप टू लेफ्ट, अगर यहाँ पे लेफ्ट भी होता तो अभी क्या लगता, दा। नेक्स्ट है एट, एट वाले में देखिए क्या है, द मोर डैश मेरियर, ठीक है। तो मेरियर क्या है, एक सुपरलेटिव जो है कंपेरेटिव डिग्री आप कह सकते हो यहाँ पे, तो उसके साथ जो आर्टिकल लगता है वो क्या लगता है आपका, दा। तो यहाँ पे क्या लगेगा, द मोर द मेरियर, ठीक है। तो यहाँ पे जो है आपका जो आर्टिकल लगेगा ये क्या लगेगा, दा। नाइन देखिए, he is dash M L A, तो एम, एम की आवाज़ आ रही है यहाँ पे ए, ठीक है, एम एल ए, तो ये जो है क्या है, एक तरीके से वाउल है, वाउल है तो यहाँ पे क्या लगेगा, एन, यानी कि साउंड देखनी है आपको, ये नहीं देखना एम है ये, ठीक है, ए, ए की आवाज़ आ रही है अगर आप ध्यान से देखेंगे तो। नाइन, अ, टेंथ का देखिए, डैश मैन इज मॉर्टल, तो मैन के साथ यहाँ पे कोई भी नहीं लगेगा, तो यहाँ पे क्या जाएगा, डी, यानी कि no article, dash man is mortal. Next देखिए यहाँ पे क्वेश्चन थ्री स्टार्ट हो गया है, choose the correct modal from the given choices. यहाँ पे आपको मॉडल फिल करना है, अच्छे से जो समझना है इसको। मॉडल आपको पता होगा, कैन, कुड, मे, माइट, ये सभी। पहला है he is dance dance for hours in his childhood, यानी कि बचपन में वह घंटों तक डांस करती थी, कर सकती थी, यानी ये उसकी ये जो है एक तरीके से क्या है, कर सकना योग्य थी वो। जब वो छोटी थी ना तो वो घंटों तक डांस करती थी, वो योग्य थी, कैपेसिटी थी उसकी, तो ये क्या आ जाएगा यहाँ पे, कुड।
यानी कि वो कर सकती थी, करती थी। थर्ड है, सेकंड है he dash rather break than stop, तो इसमें क्या जाएगा, ही वुड। तो इसमें जो अगर आप कुछ सेंटेंस होते हैं ना जिनको आपको जब उनकी प्रोनाउंसिएशन करेंगे ना तब आपको अच्छे समझ में आते हैं वो क्या आएगा। नेक्स्ट है you dash follow the law of your country, यानी कि तुम्हें अपने देश का जो है ला, ला का मतलब क्या था, कानून को फॉलो करना चाहिए। तो कानून को फॉलो करना क्या है, मस्ट है। मस्ट का मतलब होता है ज़रूरी, यानी कि सबसे ज़रूरी काम है अगर आप, आपको कानून फॉलो करना है। तो यहाँ पे क्या आ जाएगा, इसके साथ जो अपना आर्टिकल लगेगा बी, यानी कि मस्ट लगेगा। क्वेश्चन सिक्स देखिए, I dash work hard to win a scholarship, यानी कि मुझे मेहनत करनी पड़ेगी इस स्कॉलरशिप को जीतने के लिए। तो अगर स्कॉलरशिप जीतना है तो मेहनत करनी बहुत ज़्यादा ज़रूरी है, ऐसे नहीं कि मेहनत नहीं करोगे स्कॉलरशिप जीत लोगे। तो ये क्या है, मस्ट है, ज़रूरी है अगर तुम्हें स्कॉलरशिप को जीतना है तो। तो डी ऑप्शन क्या होगा, राइट। नेक्स्ट है we dash leave for Goa in morning, हम जो है गोवा के लिए सुबह निकलेंगे। तो निकलेंगे ये कोई ज़रूरी नहीं है कि हम निकल ही जाएँगे कि मस्ट लगा दें इसको। डेयर भी नहीं लगेगा यहाँ पे, नीड भी नहीं लगेगा, क्या लगेगा, सेल, क्योंकि क्या है ये फ्यूचर की बात हो रही है, फ्यूचर की बात हो रही है कि हम सुबह जो है गोवा के लिए निकलेंगे, तो निकल भी सकते हैं, नहीं भी निकल सकते, तो इसकी पॉसिबिलिटी कुछ कुछ है। और वी आपको पता होगा, we plural है तो वी के साथ क्या लगेगा यहाँ पे, एक तरीके से सेल। सिक्स्थ है if he had money he dash buy car, यदि वह पैसे देगा तो वह कार खरीद सकता है। तो क्या है, अगर पैसे मिलेंगे तो कार खरीदेगा, इसका मतलब क्या है, खरीद सकता है। अब खरीदेगा नहीं खरीदेगा ये पता नहीं, लेकिन चांसेस बहुत ज़्यादा है। तो यहाँ पे क्या लगेगा, would. If he had money he dash buy, यदि उसके पास पैसे होंगे तो वो कार खरीद से खरीदेगा। मस्ट नहीं आएगा, ज़रूरी थोड़ी है कि वो कार खरीदेगा ही। नेक्स्ट है सेवन्थ का dash God grant peace to departed soul. तो गॉड आप गॉड के साथ आपको पता होगा मे लगता है हमेशा, जैसे may you live long, may God bless you, तो यहाँ पे क्या लगेगा, ए। नेक्स्ट है एट का dash I sit on chair please, तो रिक्वेस्ट की जा रही है प्लीज, प्लीज मैं रिक्वेस्ट करते हैं, तो रिक्वेस्ट के साथ जो आर्टिकल लगता है वो लगता है may, may I sit on this chair, क्या मैं इस कुर्सी पे बैठ सकता हूँ, रिक्वेस्ट की जा रही है, तो यहाँ पे क्या लगेगा, मे। नेक्स्ट है he ran fast so that he dash catch the bus, यदि वह तो जो है तेज दौड़ेगा तो वह जो है बस को पकड़ लेगा। तो अगर तेज दौड़ेगा तो बस को पकड़ने के उसके पूरे पूरे चांसेस हैं, यानी कि पॉसिबिलिटी ज़्यादा है, तो यहाँ पे क्या लगेगा, माइट। यदि वह तेज दौड़ेगा तो क्या लगेगा, जो क्या करेगा, बस को पकड़ लेगा, B option right. Next I dash swim when I was young, यानी कि मैं जब छोटा था तो मैं तैर सकता था। तो जो, जो काम कर सकते थे हम छोटे थे, कैन भी आ सकता है यहाँ पे, लेकिन नहीं आएगा, क्यों, कैन की यहाँ पे पास्ट फॉर्म में यूज करेंगे, तो I could swim when I was young, यानी कि जब मैं छोटा था, यानी कि मैं जब बच्चा था तो मैं जो है अच्छे से तैर सकता था, यानी कि मैं वो काम कर सकता था।
नेक्स्ट देखिए यहाँ पे क्वेश्चन फोर स्टार्ट हो गया। इसमें क्या करना आपको non finite from the given sentence, यानी कि आपको जो है करेक्ट नॉन फाइनाइट भरना है, क्या आएगा। तो यहाँ पे नॉन फाइनाइट का जो है पहला सेंटेंस देखिए, this medicine is pleasant dash take, तो यहाँ पे टेक के साथ क्या आएगा, टू टेक, ठीक है। This medicine is pleasant to take, A option right. Second है Raman is fond of dash cricket, ठीक है। रैम जो है रमन इज डैश फॉर क्या आएगा यहाँ पे, Raman is fond of dash cricket, तो यहाँ पे आ जाएगा प्लेइंग, ठीक है। Raman is fond of playing cricket, तो यहाँ पे बी ऑप्शन क्या होगा अपना राइट। नेक्स्ट है third, his joke made us dash, तो उसके जो जोक है वो हमें हंसाते हैं, तो यहाँ पे क्या आ जाएगा लाफ, यानी कि वो जो उसके जो जोक है वो हमें हंसाते हैं, लाफ। नेक्स्ट है you need not dash fast, यानी कि तुम्हें तेज़ दौड़ने की ज़रूरत नहीं है, तो नीड नॉट क्या आ जाएगा यहाँ पे रन, अकेला रन आएगा, उसके साथ कोई भी जो है टू वगैरह नहीं लगेगा। नेक्स्ट है dash gamble is a crime, यानी कि गैम्बल जो है क्राइम है, तो गैम्बल आपको पता होगा, हमेशा आपने वर्ड सुना होगा गैम्बलिंग, ठीक है, गैम्बलिंग सट्टे वगैरह लगाना जो है क्या होता है गैम्बलिंग, जुए वगैरह खेलना, तो ये क्या है क्राइम है, तो गैम्बलिंग आपने। और एक आपने जो है पार्किंग भी सुना होगा आपने, कार पार्किंग, कार पार्क नहीं होता कभी भी, अगर आपने देखा होगा तो कई बार आपने ये वर्ड सुना होगा कार पार्किंग, तो पार्किंग जो है ये I N G लगता है, इसलिए ये भी इसी टाइप का सेंटेंस है। It is very dash others, it is advice के साथ क्या लगेगा to, it is easy to advise others, ये आसान है दूसरों को सलाह देना। नेक्स्ट पे चलते हैं, देखिए the sign board said no dash park, तो अभी मैंने बताया था, अगर आपने वीडियो को ध्यान से देखा होगा तो इसका आंसर आप मुझे जो है कमेंट सेक्शन में बताएंगे कि यहाँ पे क्या आना चाहिए, ठीक है। नेक्स्ट है जो मैंने आपसे पूछ लिया उसमें उसका जो आंसर आपको मुझे कमेंट सेक्शन में बताना है, जो मैंने इससे ऊपर वाला पूछा सेवन्थ वाला, जरूर आप कमेंट सेक्शन में बताएंगे, मैंने बता भी दिया अगर आपने वीडियो को देखा हो ध्यान से। नेक्स्ट है we were made dash paint the wall, यानी कि हम जो है इस दीवार को पेंट कर देंगे, तो पेंट के हाथ यहाँ पे क्या लगेगा टू पेंट। नेक्स्ट चलते हैं आगे क्वेश्चन नंबर फाइव, फाइव में क्या है, choose the correct punctuated sentence from the given choices, यानी कि आपको जो है करेक्ट जो पंचुएटेड सेंटेंस को जो चूज करना है। पंचुएटेड सेंटेंस का मतलब क्या होता है कि उसमें लेटर कौन सा बड़ा है छोटा है, कहाँ पे कोमा लगेगा, क्वेश्चन मार्क लगेगा, वो सभी चीज़ें आपको देखनी है। सबसे पहला देखिए रीमा, रीमा में जो है आर बड़ा आएगा क्योंकि ये नाम है किसी का। फिर यहाँ पे देखिए मदर के बाद जो है कोमा लगेगा, ऊपर जो है डबल अपोस्ट्रोफी लगेंगे, डब्लू वेयर का डब्लू बड़ा आएगा, वेयर डब्लू एच फैमिली से है तो लास्ट में क्वेश्चन मार्क आएगा और लास्ट में यहाँ पे ऊपर जो है इन्वर्टेड कोमा आएंगे, इसको बंद कर देगा। तो इसमें ये सेंटेंस कौन से में दे रखा है, ये अपने पास बी में दिया गया है। जो है Reema said to her mother where are you going, यानी कि अपना जो है बी ऑप्शन राइट होगा। पहला ऑप्शन ए वाला क्यों नहीं होगा, क्योंकि यहाँ पे देखिए बीच में साइन दे रखा, ऊपर से क्वेश्चन मार्क भी नहीं लगा रखा। सी अपना क्यों नहीं होगा, क्योंकि वेयर का डब्लू छोटा दे दिया। लास्ट वाला क्यों नहीं होगा, क्योंकि देखिए इसमें वेयर में यहाँ पे भी डब्लू छोटा दे दिया और क्वेश्चन मार्क भी नहीं है, तो इसलिए जो अपना बी ऑप्शन क्या होगा, राइट। नेक्स्ट है अलास ही इज रुइंड। तो यहाँ पे देखिए अलास जो है एक्सक्लेमेटरी सेंटेंस है, तो यहाँ पे जो है एक्सक्लेमेटरी जो है साइन आएगा, ही का एच बढ़ाएगा और लास्ट में क्या लगेगा, फुल स्टॉप। ठीक है, तो यहाँ पे अपना कौन सा ऑप्शन राइट हो जाएगा, सी वाला। ए वाला ऑप्शन क्यों नहीं होगा, क्योंकि क्वेश्चन मार्क दे रखा है। बी वाले में यहाँ पे कोमा लगा रखा है और डी वाले में भी जो है क्वेश्चन मार्क दिया हुआ है, तो अपना जो सी ऑप्शन है क्या, बिल्कुल राइट। थर्ड है Raman and Rohit have not passed their B A. ठीक है, तो रमन में जो है आपका आर बड़ा आएगा, रोहित में आर पहले से ही बढ़ा दे रखा है। आगे देखिए have not passed B A, अब बी ए में जो आपका क्या लगता है यहाँ पे फुल स्टॉप लगता है, यानी कि जो है फुल फॉर्म है किसी की, और येट, येट के बाद में क्या लगेगा, फुल स्टॉप। तो इसमें अपना जो राइट आंसर हो जाएगा बी वाला, रोहित एंड रो, रमन एंड रोहित है have not passed their B A yet. A वाला ऑप्शन में क्यों नहीं होगा, क्योंकि ए में बी ए छोटा दे रखा है, सी वाले में रोहित का आर छोटा दे रखा है, डी वाले में बी ए छोटा दे रखा है, तो इसलिए अपना जो है बी ऑप्शन क्या होगा, राइट। नेक्स्ट है I bought a book title Othello written by Shakespeare. तो यहाँ पे देखिए I bought a book titled, अब किसी बुक का नाम जो है आपको पता होगा, एक कोमा से ऊपर जो है इन्वर्टेड कोमा लगाते हैं सिंगल, रिटन बाय शेक्सपियर, और जो है शेक्सपियर में एस बढ़ा दे रखा है, ये तो ठीक है, और लास्ट में क्या लगेगा, फुल स्टॉप, फुल स्टॉप। अब देखिए अगर हम बात करें इसमें से डी ऑप्शन अपना राइट है कि I bought book title Othello written by Shakespeare. A वाला ऑप्शन क्यों राइट नहीं है, क्योंकि क्वेश्चन मार्क है, बी से बी वाले में एक्सक्लेमेटरी साइन दे रखा है, सी वाले में देखिए यहाँ पे ओथेलो के जो है ऊपर जो है आपके इन्वर्टेड कोमा नहीं लगा रखे। नेक्स्ट चलते हैं fifth, the Ramayana is a holy book for Hindus. तो यहाँ पे देखिए रामायण में जो है आर क्या आएगा आपका, बड़ा आएगा। Is a holy book Hindu, Hindus का जो है बड़ा आएगा और लास्ट में क्या लगेगा यहाँ पे comma, sorry full stop, Hindu का एच बड़ा आएगा, लास्ट में क्या लगेगा फुल स्टॉप। ये आपका डी ऑप्शन में दिया गया है, the Ramayana is the holy book for the Hindus. A वाला ऑप्शन क्यों नहीं होगा, क्वेश्चन मार्क है। बी वाला ऑप्शन में एच छोटा दे रखा है, सी वाले ऑप्शन में दा छोटा दे रखा है, इसलिए अपना जो डी ऑप्शन क्या है राइट। नेक्स्ट पे चलते हैं, देखिए सिक्स्थ वाले पे, Leela said have you any small bangles. तो लीला में जो है एल क्या आएगा, बड़ा आएगा। सेड के बाद कोमा, ऊपर इन्वर्टेड कोमा लगेंगे डबल, हैव का जो है एच क्या आएगा, बड़ा आएगा। और ये जो है क्वेश्चन मार्क जो है आपका हैव से स्टार्ट हो रहा है, तो क्वेश्चन पूछा गया है, तो क्वेश्चन मार्क साइन और जो है इन्वर्टेड कोमा से क्लोज।
ये आपका बी ऑप्शन में दे रखा है, यानी कि Leela said have you any small bangles. पहले वाले ऑप्शन में एल छोटा दे रखा है, ए वाला गलत हो गया। सी वाले में क्या दे रखा है, बैंगल्स के बाद में क्वेश्चन मार्क नहीं लगा रखा। सी वाले में अगर हम यहाँ पे बात करें तो यहाँ पे देखिए इन्वर्टेड कोमा पहले लगा दिए और क्वेश्चन मार्क बाद में लगा दिया, इसलिए क्या हो गया अपना गलत। तो यहाँ पे इसका राइट आंसर क्या होगा, बी ऑप्शन। नेक्स्ट पे चलते हैं, देखिए seven, Harpreet is a student of Khalsa college Amritsar. तो हरप्रीत में जो है क्या आएगा, बड़ा। नेक्स्ट आगे चलते हैं, खालसा में जो है क्या है, क्या आएगा, बड़ा। खालसा कॉलेज, कॉलेज के बाद में कॉलेज का सी बड़ा आएगा, कोमा लगेगा। अमृतसर में जो है ए क्या आएगा, बड़ा, और लास्ट में क्या लगेगा, फुल स्टॉप। तो इसमें जो है डी ऑप्शन जो है, Harpreet is a student of Khalsa college Amritsar. पहले वाले में अगर हम बात करें तो पहले वाले में देखिए क्या गलती है, तो इसमें कॉलेज के बाद में कोमा नहीं लगा रखा, बी वाले में क्वेश्चन मार्क लगा रखा है, सी वाले में भी क्वेश्चन मार्क लगा रखा है, इसलिए जो है डी ऑप्शन अपना राइट। एट पे चलते हैं, Mahatma Gandhi was cremated at Rajnath जो राजघाट दिल्ली। तो देखिए महात्मा गांधी में जो है एम क्या आएगा, बड़ा। महात्मा गांधी का एम क्या होगा, बड़ा। गांधी का जी बड़ा आएगा। आगे अगर बात करें राजघाट का जो है आर बड़ा आएगा, राजघाट के बाद में कोमा लगेगा, दिल्ली का डी बड़ा आएगा, फुल स्टॉप। और ये आपका ए ऑप्शन में दिया गया है। तो बी वाले में क्वेश्चन मार्क दे रखा है, गलत हो गया। सी वाले में राजघाट के बाद में कोमा नहीं लगाया और महात्मा का एम भी छोटा है। नेक्स्ट डी वाले की बात करें तो यहाँ पे कोमा नहीं लगा रखा और गांधी जी का जी छोटा लिख रखा है, इसलिए जो है ये क्या हो गया, गलत। ए ऑप्शन राइट है। नाइन्थ वाले में है कि doctor Anu said why are you beating Rajesh. तो डॉक्टर में जो है डी बढ़ाता है, आर के बाद फुल स्टॉप यानी कि फुल स्टॉप लगता है। अनु में जो है नाम है किसी का तो ये बढ़ाएगा। सेड के बाद कोमा ऊपर इन्वर्टेड कोमा, डब्लू का जो है वाई का डब्लू बढ़ाएगा, बीटन राजेश, राजेश का आर बढ़ाएगा, क्वेश्चन मार्क लगेगा और ऊपर से जो इन्वर्टेड कोमा से बंद। ये अपना ए ऑप्शन में दे रखा है, ए ऑप्शन क्या होगा, राइट। बी क्यों नहीं होगा कि बी में जो है डब्लू छोटा दे रखा है, बाद में इसमें फुल स्टॉप भी नहीं लगा डॉक्टर के बाद, लास्ट में साइन ऑफ एक्सक्लेमेटरी है। सी में जो है डॉक्टर के लास्ट में जो है फुल स्टॉप नहीं है और लास्ट में क्वेश्चन मार्क भी नहीं है, इसलिए जो अपना राइट आंसर क्या है, ए ऑप्शन। टेन का है we went to Agra on Friday, तो वी में जो है डब्लू क्या आएगा, बड़ा, आगरा में ए बड़ा हो जाएगा, फ्राइडे में जो है एफ बड़ा और लास्ट में फुल स्टॉप। ये आपका डी ऑप्शन में दे रखा है, we went to Agra on Friday. A वाले ऑप्शन में फ्राई आगरा में ए छोटा है, फ्राइडे का एफ छोटा है और सी वाले में क्वेश्चन मार्क दे रखा है, तो यहाँ पे जो अपना डी ऑप्शन राइट है। नेक्स्ट है क्वेश्चन नंबर सिक्स। छठा क्वेश्चन है कि choose the sentence showing correct indirect speech from the given choices. यहाँ पे आपको जो है करेक्ट है इनडायरेक्ट स्पीच चूज करना है इसमें, देखिए करेक्ट इनडायरेक्ट स्पीच। पहला सेंटेंस अपने पास Rohit had said I can not displease my friend. तो यहाँ पे क्या आ जाएगा देखिए, जो आपका आई है, आई आपका ही में कन्वर्टेड हो जाएगा, और माई जो फ्रेंड है, my friend, माई की जगह पे क्या आ जाएगा, his friend. ये ऑप्शन देख लीजिए कौन से में है। तो देखिए ए वाला तो कट गया क्योंकि यहाँ पे आई का आई दे रखा है। बी वाले में अगर बात करें तो बी वाले में देखिए यहाँ पे कुड कैन का जो है कुड कर दिया, ये भी कैंसिल हो गया। सी की अगर बात करें तो सी वाला बिल्कुल राइट है भाई, Rohit has said that he can not displease his friend. और अगर डी वाले की बात करें तो यहाँ पे इसने कुड कर दिया, तो बाकी जो सेंटेंस है क्या हो गए, गलत, अपना सी वाला राइट है। सेकंड है he said to her do you want to go home, तो इसमें क्या आ जाएगा यहाँ पे जो है क्वेश्चन जो है डू दिया गया है, डू दिया गया तो जो आस्क जो है सेड टू का क्या बनेगा, आस्क्ड, आस्क्ड बनेगा। नेक्स्ट अगर हम बात करें यहाँ पे आस्क्ड हर ई जो है वांट का क्या बन जाएगा यहाँ पे अपने पास वांटेड, ठीक है, वांटेड बनेगा। और ये अपने पास एक ही सेंटेंस में दे रखा है ए वाले में, he asked her if she wanted to go home. Next चलते हैं थर्ड क्वेश्चन पे। थर्ड है अपना, इसका ही थर्ड पार्ट दिया गया है अपने पास। Mother said to Pramila, mother ने परमिला के कहा अवॉइड मीटिंग बैड गर्ल। तो यहाँ पे क्या आ जाएगा अपने पास, मदर एडवाइज्ड, क्योंकि एडवाइस दी है Pramila to avoid meeting bad girls. अब ऑर्डर्ड दे रखा है यहाँ पे, ऑर्डर्ड नहीं आएगा, टोल्ड भी नहीं आएगा, टोल्ड भी, तो एडवाइस जो है दी गई है, तो इसमें बी ऑप्शन राइट है। आगे चलते हैं, देखिए फोर्थ में he said to me whom does she want to contact, तो इसमें क्या आ जाएगा यहाँ पे he asked me whom she wanted to contact. A वाले में जो है अपने पास टोल्ड दे रखा है। आगे वाले में अगर हम बात करें यहाँ पे हु का हु जो है हुम का हु बना दिया यहाँ पे, और लास्ट वाले में अगर हम बात करें यहाँ पे सी के साथ हेड लगा रखा है, तो ये क्या हो जाएगा अपना गलत, तो अपना डी ऑप्शन क्या होगा राइट। फाइव है the teacher said to students stop making a noise, तो टीचर ने बच्चों को ऑर्डर दिया है ताकि आवाज़ न करें, तो यहाँ पे ऑर्डर्ड की अगर हम बात करें तो जो डी वाला है ये तो पहले से गलत हो गया। नेक्स्ट है ordered, the teacher ordered the students, और आगे अगर हम बात करें यहाँ पे स्टॉप, that stop नहीं आएगा, और अकेला स्टॉप के बाद टू नहीं आएगा, पहले टू आएगा, टू स्टॉप, तो इसमें जो है बी ऑप्शन क्या होगा अपना right. The teacher, the teacher ordered the students to stop, stop to नहीं आएगा, to stop making a noise. Sixth he said farewell my friends, तो इसमें आ जाएगा विश्ड, विश का मतलब होता है विश करना, तो बाकी में देखिए बाइड बेड बिड दे रखा है, विश केवल आपका जो है डी में दिया गया है, he wished his friend to bid farewell.
नेक्स्ट है देखिए सेवन्थ वाले में, the teacher said to me, teacher ने मुझे कहा। तो टीचर ने क्या कहा है देखिए यहाँ पे, टीचर ने बोला है डोंट गो देयर। तो इसका अगर हम बात करें देखिए पहला the teacher forbade me to go there, ये भी सही है। The teacher asked me not to go there, ये भी सही है, दोनों स्टेटमेंट सही है। आगे चलेंगे, the teacher ordered me to not to go there, यानी कि तीनों स्टेटमेंट इसकी राइट है, तो इसमें डी ऑप्शन राइट हो जाएगा, ऑल ऑफ दीज। एट वाला है my my father said union is strength, मेरे पिताजी ने कहा कि यूनियन इज स्ट्रेंथ है, तो ये यूनिवर्सल ट्रूथ है तो सेंटेंस चेंज नहीं होगा। तो यहाँ पे वाज लिख रखा है पहले वाला, तो ऑटोमेटिकली क्या हो गया, गलत। नेक्स्ट है एक्सक्लेम्ड, एक्सक्लेम्ड तो इसमें है ही नहीं, तो भी क्या हो गया, गलत। और यूनियन यहाँ पे क्या लगेगा, इफ नहीं लगेगा, इफ, इफ भी गलत है, तो अपना एक ही सेंटेंस बच गया सी वाला, my father said that that union is strength, C option right है। आगे चलते देखिए क्वेश्चन नंबर सेवन, सेवन में क्या है, choose the most suitable option showing the transformation of the following simple sentence into complex sentences using adjective clause. यहाँ पे क्या करना आपको सिंपल सेंटेंस को कॉम्प्लेक्स सेंटेंस में बदलना है और एडजेक्टिव क्लॉज का यूज करना है। तो इसमें अगर हम पहले की बात करें तो पहला सेंटेंस है I want to talk to this man, तो इसका बन जाएगा this is the man why I want to talk. Next, sorry ये बनेगा इसका बी वाला, this is the man to whom I talk to want to talk. ठीक है, डी वाला नहीं आएगा क्योंकि हम वाई, वाई यूज कर रखा है, क्वेश्चन मार्क बना रखा है इसका, तो इसमें आएगा this is the man to whom I want to talk. Next he was born in the city, तो इसका बन जाएगा यहाँ पे this is the city where he was born. Question number eight है कि choose the correct option to combine the following sentences. तो यहाँ पे सेंटेंस को आपकी बार कंबाइन करना है, तो इसमें पहला देखिए सेंटेंस को क्या करना है, कंबाइन। पहला अपने पास सेंटेंस है she said something I did not hear it, तो इसका बन जाएगा I did not hear what she said, तो इसमें पहला ही ऑप्शन राइट हो जाएगा I did not hear what she said. Next चलते हैं आगे, he will pass this year it is certain, यह इस साल पास हो जाएगी, यह निश्चित है, तो इसका बनेगा it is certain that he will pass this year, यानी कि वह इस साल पास हो जाएगा, ये क्या है, निश्चित है, या फिर ये कह सकते हैं यह निश्चित है कि वह इस साल पास हो जाएगा। यहाँ तक जो वीडियो अपनी कंप्लीट हो चुकी है, वीडियो अच्छी लगी तो उसको लाइक करें, अपने दोस्तों के साथ जरूर शेयर करें। एक मैंने आपसे क्वेश्चन पूछा है, वीडियो को अगर आपने देखा होगा ध्यान से तो उसका आंसर आप मुझे कमेंट सेक्शन में बताएंगे, मैं आपको बताऊंगा आपका आंसर राइट है या रॉन्ग है। यदि आपको और भी सब्जेक्ट के इंपॉर्टेंट क्वेश्चन की वीडियो देखनी है तो मेरे Youtube चैनल के ऊपर जाके देख सकते हैं। और यदि आपको पीडीएफ डाउनलोड करनी है तो इसी कोने में आपको वेबसाइट का लिंक मिल जाएगा, वहाँ से आप डायरेक्ट डाउनलोड कर सकते हैं। Thanks for watching.